खोडिया जंग एसकेपी सेवन न्यूज मुजाफर पुर पुलिस ने 50 लाख की शराब की बरामद चालक फरार मुजफर पुर में शराब बंदी के बावजूद शराब माफया शराब मंगाने का अलग-अलग तरीकों का इस्तिमाल कर रहे हैं उनके इस कर्तुत को पुलिस भी देर सबेर समझ चुकी है कुर्णी पुलिस ने गश्ती के दोरान बुद्वार की देर रात एक कंटेनर से बड़ी मात्रा में शराब जप्त करने में सफलता पाई है पुलिस का कहना है कि जप्त शराब की कीमत 50 लाक रुपे की है शराब जप्ती के बाद शराब माफयाओं में हरकंप मच गई है मामले में थाना अध्यक्ष शशिभूशन कुमार ने बताया की बुद्वार की देर रातरी पुलिस गश्ती के दोरान पुलिस को सड़क से गुजर रही एक यूपी नंबर कंटेनर जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर यूपी एटी 1588 पर शक हुआ पुलिस ने चालक को कंटेनर रोकने का इशारा किया जब कंटेनर रोका तब पुलिस ने कंटेनर की जाच की जाच करने के दोरान पुली सकर्मी शराब देखकर चॉक गए इधर, पुलिस कंटेनर चालक को धूढने लगी तब तक मौके का फाइदा उठाकर चालक भागने में सफल हो गया पुलिस ने जट कंटेनर से 750 मिन का 425 काटन शिराब जट की है जिसकी एनुमानित कीमत 50 लाग पी पे बटाई जा रही है जब कंटेनर की रेजिस्ट्रेशन नंबर के आधार पर पुलिस कारी मालक वचालक की जानकारी जटा रही है पुलिस का कहना है की जानकारी जटा लोनी के बाद कारी मालक वचालक पर प्राथमी की दर्ज कराई जाएगी